सराय केला से बड़ी खबर आ रही है अवैद खनन का मामला है इस बार बालू की चोरी का मामला है सराय केला से लागतार बालू का उठाव हो रहा है नदी स्वणरेखा नदी से बालू निकाली जा रही है लेकिन पुलिस प्रशासन मौन है बालू के अवैद खनन पर क्यों खामोश है पुलिस? 20 लग CFT बालू बरामदगी के बाद हुआ खुला सा बालू के अवैद खनन पर क्यों रही सराय केला पुलिस खामोश? ये एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है महीनों से हो रा सराय केला में बालू का काला कारुबार सराय केला खरसावा के खनन विभाग को लेना पड़ा एक्षन इचागण विधांसवा च्छेतर के तिरुलडी में जबरदस्ट छापा मारी हुई जिला खरन पदादीकारी जोती संकर सत्पती ने संभाला मोर्चा अवायद बालू लदे तीन ट्रैक्टर भी जब्त किये गए हैं रेल्वे लाइन के किनारे स्वन्रेखा नदी से बालू का उठाव होता है स्वन्रेखा नदी के तच पर ही बालू का वायद भंडारन भी किया गया था जहां से 20 लाग सी एफ्टी बरामद हुए पुलिस पर गंभीर आरोप लग रहे हैं पुलिस पर बालू तसकरों से 60 गाट के आरोप हैं प्रति ट्रेख पांच हजार रुपे वसूली के गंभीर आरोपो पर चर्चा है सराइकेला से निकले बालू को भेजा जा रहा है राँची और जम्शेदपूर बाजार में बालू की काला बाजारी हावी 45,000 से लेकर 50,000 उपे प्रति हाईवा तक की हो रही है विक्री सराइकेला से निकले बालू को भेजा जा रहा है राँची जम्शेदपूर हाईवे पर बेधड़क अवैद बालू लाद कर ये हाईवा और बाहन दोड़ते हैं प्रधान मत्री आवास कैसे बनेगा सडक नाली कैसे बनेगा गरीब का मकान कैसे बनेगा चौदा हजार की बालू पचास हजार में जनता जवाब लेगी और जनता को पांस साल में एक बाका मिलता है जितना आपने बालू लूटा, जितने गिट्टी लूटा, जितना आपने कोईला लूटा, जितना आपने जमीन लूटी, आदिवासी जमीन लूटी, सेना की जमीन लूटी, आपको यहार राज की जनता 14 की 14 सी वाज़पा के गले में, धान मंत्री नरे नमोदी के में, गले म चार जूर कर तेरा फूर एक फ़ल डाल कर इनको अकात दिखाने का काम है वहाँ अबागा सांसद संजय सेट को आपने सुना राची लोग सवाच शेतर सांसद है किस कदर पुलिस की हम कहले लापरवाही है या पुलिस की सांट गांट है किस कदर हावी है कि बालू का खेल पूरे राज्ये में धड़ले से खेला जा रहा है और अखबारों में मीडिया की सुर्खियों में रहा है बालू तस्कर मीडिया की सुर्खियों में रहे हैं लेकिन किसी बालू चोर पर कारवाय नहीं होती कई नाम ऐसे हैं लिस्ट है हमारे होती है उगरवादी जला देते हैं बावजूद इसके बालू पर जिरा प्रशासन या पुलिस लगाम नहीं लगा पाती इसके पीछे क्या कारण है ये तो खनन विभाग को तलाशना चाहिए खनन विभाग ने कड़ाई की और बीस लाक सी एफ्टी बालू जब दुवारू करते हैं मनोज हमार साथ जुड़ रहा है जम्शित्पूर से मनोज सराय केला से बालू निकलता है स्वन्रेखा नदी का बालू खीच-खीच कर निकाला जा रहा है स्वन्रेखा नदी के तठ पर ही थोड़ा इंटीरियर में बाकाइदा भंडारन किया जा रहा है स्टोर बना दिया गया स्टॉक किया जा रहा है वहाँ पर और वहाँ से पांच हजार रुपए प्रती हाईवा पुलिस को मैनेज किया जाता है जिसमें नीचे से उपर तक के सारे पदाधिकारी मैनेज होते हैं और पैतालिस से पचास हजार उपया परती हाईवा ये बालू बेचे जाता है कभी रांची भेजा जा रहा है कभी जम्शतपूर भेजा जा रहा है जो जानकारिया मिल रही है मनोज देखे निश्यतर में बालू माफिया इसकदर हावी है कि पूरे जीले को अपने आगोश में ले लिया यूँ के है पूरा कोलहान जो है बालू माफिया जब चाहे तब वो ट्रेक्टर और ट्रक निकाले बालू माफिया जब चाहे तब वो नदी से बालू निकाले भली खाना पूर्ति किया जाता है खनन विभाग दोड़ा खनन विभाग खना पूर्ति करती है कुछ गारियों को पकरता है और कुछ दिन के बाद वो गारी थाने से छुड़ जाता है और इसलिए छुड़ जाता है कि यह कहा जाता है इसके पास में कागजात था जबकि यहां टेंडर ह नहीं हुआ तो कागदात कहां से आ गया पाश्चिम बंगाल का कागज दिखाया जाता है और ज़ारखंड के सोर्ण डेका और खरकई से बालू का उठाओ होता है संजय नदी है उस नदी से बालू का उठाओ रहा है अब आप समझिए कि बालू का उठाओ इस को लहां से हो रहा है और पेपर जो दिखाये जाता है तीन दिन बाद वो परश्चिम बंगाल का परश्चिम बंगाल का काकस दिखाकर ये बता दिये जाता है कि यह गारी पर्शिम बंगाल से आ रही थी अमुक जगा था और इस गारी को डिटेंड किया गया यानि कहीं न कहीं अस्थानिय ठाना और साथ-साथ खनन भी भाग कि मिली भगत से यह बड़ा खेल चल रहा गए और ऐसा रैकेट कि इस पर काबू पाना अब प्रसास तो यह भी बताते हैं कि सरकार में बैठे हुए कुछ वैसे सपोत पेस नेता है जिन तक बालू का पैसा जाता घए और सिधे राची से डिलिंग होता गए और एक बार अगर किसी का हाईबा गर पकड़ा है और एक साथ एक हाईबा नहीं पकड़ाता है एक साथ 5 से 7-8 हाईबा पकड़ाता है और उसके बाद में ठीक 24 गंटे या 40 गंटे के बाद वो गारी छुड़ जाती है वहाँ पेपर द समझे कि बालू माफ्या का इस कदर राज चल रहा है कि सरकार से लेकर प्रसासन तक उसके कबजे में अगर कोई पत्रकार अगर दीन में उसका रेकॉर्डिंग कर ले या उसके सामने रेकॉर्डिंग कर ले या तो उसकी जान जाएगी या उसको वहीं पर उसकी पिटाई की जाएगी ताव समझे लेकिन अगर थाना को फोन करेंगे तो थाना समय पर नहीं पूंचेगा क्योंकि थाना को महीना मिलता है हर गारी से महीना ही नहीं त्रीप पे गारी बंदा हुआ है कि एक दिन में इतना अमुक वेक्ति इतना ट्रिप बालु लेके निकलेगा तो आखिर वो क्यों किसी का बात सुनेगा और धरले से बालु का उठाओ चोड़ा है तो उसमें यह दिखाएंगे कि किस तरीके से पुराने स्टॉक लाइसेंस पर खेला हो रहा है बालु के कारोबार का बालु नदी से निकाला जाता है लेकिन स्टॉक का काकस दिखाया जाता है जिसमें अगर अस्ती लाख का आपको बिला हुआ है अगर आदेश है आपको अस्ती लाख सी एफटी का और उससे ट्रांजेक्शन हो चुका है दो करोड तीन करोड सी एफटी बालु उठ चुका है लेकिन कोई देखने वाला नहीं है खनन विभाग भी आंके मुन चुका ह है और जारखंड पुलिस की तो बल्ले बल्ले चल रही है बालु के कारोबार में वहराल बहुत धनवाद मनों जमासा जुड़ने के लिए तमाम जानकारियों के लिए लाइक अंड शेयर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बल आइकोन निउस लवन भारत सच है तो दिखेगा